नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल भक्ति ज्ञान में। दोस्तों, आज हम आपको दो साधुओं की बहुत ही सुंदर कहानी सुना रहे हैं। दो साधु अलग अलग झोंपड़ी में रहते थे। एक साधु का भगवान पर बहुत विश्वास था, जबकि दूसरा साधु अपनी किस्मत को हमेशा ही बुरा मानता था, क्योंकि उसे लगता था कि भगवान उन्हें हमेशा मुसीबत में रखते हैं। पहला साधु इस बात को मानता था कि जीवन में परेशानी आती है, हमें उनसे सीखना चाहिए। तो एक दिन की बात है, पहला साधु कहता है कि आज तुम किस गांव में जाने वाले हो। दूसरा साधु कहता है कि आज मैं उत्तर में जाता हूँ। हमारी ज़िंदगी तो बस मुसीबत में ही कटने वाली है, हमें कोई फ़ायदा नहीं होने वाला है। पहला साधु कहता है कि तुम्हें यह बात नहीं सोचनी चाहिए, हमें भगवान पर विश्वास रखना चाहिए। उसके बाद दोनों भिक्षा मांगने चले जाते हैं। उस दिन मौसम बहुत ख़राब लग रहा था, ऐसा लगता था कि तूफान आने वाला है। कुछ समय बाद ही तूफान भी आ जाता है। उसके साथ बहुत तेज बारिश आती है, आकाश में बिजली चमक जाती है। ऐसा लगता है मौसम बहुत ख़राब होने वाला है। दोनों साधु भिक्षा के लिए गांव में गए थे। पहले साधु को बहुत अच्छा घर मिल जाता है। उस घर के लोग उस साधु को भोजन कराते हैं, उन्हें बहुत कुछ खाने को मिलता है। बाहर का मौसम खराब होने की वजह से वह साधु वहीं पर रुक जाते हैं। वह सभी लोग उनकी सेवा करते हैं। यह सब कुछ भगवान की वजह से हो रहा था। वहीं दूसरी ओर दूसरा साधु उस बारिश में भीगता हुआ जा रहा था। आज उसका दिन अच्छा नहीं था, वह बहुत बड़ी समस्या में पड़ गया था। वह साधु कहता है कि भगवान भी मेरी समस्या को कम नहीं करते हैं, बल्कि बढ़ा रहे हैं। शाम तक मौसम ठीक हो जाता है। वह दोनों साधु अपनी झोंपड़ी की ओर आते हैं। दूसरा साधु कहता है कि तुम बहुत खुश लग रहे हो, जबकि आज का दिन बहुत खराब था। पहला साधु कहता है कि मुझे अपने भगवान पर विश्वास है, वह सब कुछ अच्छा करते हैं। दूसरा साधु कहता है इसमें कुछ भी अच्छा नहीं है, आज मैं बारिश में भीग गया था, मेरे सामने परेशानी आ गई थी, मैं बड़ी मुश्किल से यहाँ पर आया हूँ। जबकि पहला साधु बहुत आराम से था, उसके सामने आई परेशानी भी कम हो गई थी। दोस्तों, चाहे परेशानी कितनी भी बड़ी क्यों ना हो, हमें भगवान के ऊपर से विश्वास नहीं खोना चाहिए। अगर हम भगवान पर विश्वास रखते हैं तो भगवान हमारे ऊपर सब कुछ अच्छा करता है। अगर हम विश्वास नहीं रखते हैं तो भगवान भी हमारा साथ नहीं देता है। इसलिए यह कहानी हमें सिखाती है कि सब कुछ अच्छा सोचना चाहिए, तभी आपके साथ भी अच्छा ही होगा। बुरा सोचने वाले को कभी भी अच्छा फल नहीं मिलता, उसके साथ बुरा ही होता है। तो दोस्तों, उम्मीद है आपको यह कहानी अच्छी लगी होगी। तो वीडियो को लाइक करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बगल में घंटी के बटन को ज़रूर दबाएं। जय श्री कृष्ण।